Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Evolution X custom ROM for the Poco F1। इसी रोम का हम रिव्यू करने वाले हैं, क्या क्या देखने को मिलता है, कैसी गेमिंग परफॉर्मेंस है, कैसा सिस्टम यूआई है, कैसी बैटरी लाइफ है और ओवरऑल रोम कैसी है, स्टेबल है या फिर नहीं, आपको यूज़ करनी चाहिए या फिर नहीं। तो इस सब का हम रिव्यू करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटी घंटी दबा देना, ठीक है ना। हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करें एंड्रॉयड वर्जन की, तो android 13 पे ये रोम जो है बेस्ड है और यहाँ पे evolution x का जो वर्जन है यहाँ पे 7.9.6 आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि ऑफिशियल है, यहाँ पे अनऑफिशियल नहीं है, ठीक है ना। सिक्योरिटी पैच की बात करें तो 5 जुलाई 2023 का आपको देखने को मिलेगा और कर्नल की बात करें तो यहाँ पे TMKC कर्नल आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना। इस कर्नल को मैंने पहले कभी नहीं देखा और अभी ये फर्स्ट टाइम मैं देख रहा हूँ, ठीक है ना। बिल्डर है हमारे तेजस भाई और बाकी इन्फोर्सिंग वगैरह आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे, ठीक है। बात करें यहाँ पे सिस्टम यूआई की, तो as you can see system UI काफ़ी आपको स्मूथ देखने को मिलेगा। गूगल फीड वगैरह सब यहाँ पे जो है काफ़ी मस्त तरीके से मक्खन की तरह काम कर रहा है। यहाँ पे कोई भी लैग, जिटर लैग वगैरह आपको देखने को नहीं मिलेगा। जैसे ही आप नोटिफिकेशन पैनल वगैरह ओपन करोगे तो यहाँ पे कोई भी लैग वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। काफ़ी ज़्यादा स्मूथ, मतलब सिस्टम यूआई में तो बिल्कुल लैग ही नहीं है, मेरे को फेस ही नहीं हुआ, ठीक है ना। तो ये आप कह सकते हो। यहाँ पे अगर हम बात करें कैमरा की, तो यहाँ पे जो है इसके साथ MIUI का कैमरा आता है बाय डिफ़ॉल्ट, तो आ, कोई भी आपको मॉड यूज़ करने की ज़रूरत नहीं। फोटो वगैरह आप अच्छे से खींच सकते हो। यहाँ पे वीडियो में अगर आप जाओगे तो यहाँ पे फोर के सिक्सटी एफ पी एस का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। एज यू कैन सी यहाँ पे ऊपर लिखा है फोर के सिक्सटी एफ पी एस, ठीक है ना। तो काफ़ी सही है और काफ़ी सही क्वालिटी आपको देखने को मिल जाती है मिल जाती है यहाँ पे, ठीक है। बात करें यहाँ पे स्लो मोशन भी आपको टू फोर्टी एफ पी एस तक का देखने को मिल जाएगा। नाइन सिक्सटी यहाँ पे नहीं दिया है, पता नहीं क्यों, कुछ होगा इसलिए नहीं दिया, ठीक है ना। बाकी पोर्ट्रेट मोड वगैरह सब कुछ जो है काफ़ी अच्छे से यहाँ पे काम करते हैं, ठीक है ना। आप यूज़ कर सकते हैं, कहीं पे भी आपको एरर देखने को नहीं मिलेगा, फोटो वगैरह काफ़ी अच्छे से क्लिक हो जाती है, ठीक है। बात करें यहाँ पे परफॉर्मेंस की, तो परफॉर्मेंस में सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे antutu बेंचमार्क। तो मैं सबसे पहले आपको antutu बेंचमार्क दिखा देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। So as you can see यहाँ पे antutu बेंचमार्क काफ़ी ज़्यादा अच्छे निकल के आए हैं। यहाँ पे चार लाख पच्चीस हज़ार के आसपास निकल गया, जो कि काफ़ी अच्छे स्कोर है poco f1 के लिए, इतना पुराना डिवाइस है फिर भी, ठीक है ना। और परफॉर्मेंस इस रोम की भाई काफ़ी ज़्यादा तगड़ी देखने को मिल जाती है यहाँ पे। बात करें यहाँ गीक बेंच फाइव की, तो गीक बेंच भी मैं आपको चेक करवा देता हूँ। यहाँ पे गीक बेंच स्कोर आपको सिंगल कोर 500 के अराउंड और मल्टी कोर यहाँ पे 1700 के अराउंड आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी एवरेज आपको देखने को मिलेंगे। लगभग मतलब मल्टी कोर 2000 के आसपास होना चाहिए, लेकिन फिर भी ठीक है, कोई ज़्यादा ख़राब स्कोर नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो अच्छे स्कोर, एवरेज स्कोर यहाँ पे निकल के आ जाते हैं। बात करें सीपीयू थ्रॉटलिंग की, तो वो यहाँ पे देख लेते हैं। तो ये ग्राफ जो है आपको थोड़ा सा नीचे नीचे दिखा है, seventy eight of its max performance दिखा रहा है। और यहाँ पे एक चीज़ आप नोटिस करोगे कि रेड कहीं भी नहीं है यहाँ पे, और परफॉर्मेंस जो है काफ़ी स्टेबल सी है, ठीक है ना। मतलब मैक्स परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन जो भी परफॉर्मेंस है काफ़ी स्टेबल आपको देखने को मिलेगी। मतलब गेमिंग वगैरह आप इसमें कर सकते हो आराम से, आपकी गेमिंग वगैरह काफ़ी स्मूथ हो जाएगी, कहीं पे भी आपको जिटर लैग देखने को नहीं मिलने वाला, ठीक है ना।
तो ये थी इसकी परफॉर्मेंस। बात करें कस्टमाइजेशन के बारे में तो चलते हैं सेटिंग में। यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है आपको, ठीक है ना। तो सबसे पहले सबसे ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा द इवॉल्वर, ठीक है ना। इसके अंदर काफ़ी सारी कस्टमाइजेशन आप कर सकते हो, थीम्स वगैरह आप चेंज कर सकते हो, हेडर आइकन वगैरह चेंज कर सकते हो। यहाँ पे स्टेटस बार, बाकी जो सारी डिफ़ॉल्ट रोम में जो कस्टमाइजेशन आती है वही आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है ना। कोई एडवांस यहाँ पे या कोई नया देखने को नहीं मिलता है, ठीक है ना। मिसलेनियस में जाएंगे तो यहाँ पे जो है आप हायर एफ पी एस अनलॉक कर सकते हो, गूगल फोटोज़ अनलिमिटेड आपको स्टोरेज मिल जाएगा इसमें, तो कोई भी आपको जो है मॉड यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बाकी सारी नॉर्मल जो कस्टमाइजेशन होती है वो ही आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है ना। सारी बेसिक्स कस्टमाइजेशन, कोई भी यहाँ पे नया देखने को नहीं मिला है, ठीक है। तो ये थी यहाँ पे कस्टमाइजेशन। बात करें बैटरी लाइफ की तो बैटरी लाइफ और डिसेंट आपको देखने को मिलेगी, ज़्यादा अच्छी भी नहीं है, ज़्यादा ख़राब भी नहीं है, मतलब एवरेज सा आ, मिल जाएगा देखने को, ज़्यादा अच्छी नहीं है और ज़्यादा ख़राब भी नहीं। इसमें आपको एक और ऑप्शन मिलता है स्मार्ट चार्जिंग करके। इसको जैसे ही आप अनेबल करोगे तो आप जहाँ चाहो वहाँ चार्जिंग रोक सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे 99 सेट किया तो जैसे ही फ़ोन 99% चार्ज हो जाएगा, चार्जिंग ऑटोमेटिकली जो है स्टॉप हो जाएगी, ठीक है ना, जिससे हमारी बैटरी ख़राब नहीं होगी, चाहे आप पूरी रात फ़ोन को चार्ज में लगा लो, ठीक है। तो ये काफ़ी यूज़फुल फीचर है, आप ज़रूर इसे यूज़ करना, ठीक है। इसके बाद में अगर बात करें हम सिक्योरिटी की तो चलते हैं पे जो है आपको फेस अनलॉक का भी फीचर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक दोनों यहाँ पे वर्किंग है और काफ़ी अच्छे से यहाँ पे काम करते हैं। एज यू कैन सी यहाँ पे मैं फिंगरप्रिंट से जो है अनलॉक कर रहा हूँ, ठीक है। तो यही था इस रोम का रिव्यू। तो अगर आपको रिव्यू पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल बनाए तो सब्सक्राइब करके घंटी वंटी बजा देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।